दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। काफ़ी अच्छा रिस्पांस और थैंक यू सो मच आप दे रहे हो। प्रैक्टिकल जो हमने सीरीज स्टार्ट की है जिसमें आपको मैं साइट के रिलेटेड प्रैक्टिकल चीज़ें बता रहा हूँ, वो चीज़ें आप लोगों को पसंद आ रही हैं। तो वैसे ही आज का वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि ये हर सिविल इंजीनियर जो हर फ्रेशर है ना, उसको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। Lapping length, development length, crank bar, lapping zone, joggle क्या होती है, चेयर क्या है, गुनिया कैसे चेक करते हैं, बेंड कैसे स्टीरअप का देते हैं, क्या होता है। तो ये मैं आपको काफ़ी चैनलों पे मिल भी जाएगा, लेकिन आज मैं आपको कैसे बताऊंगा, ये प्रैक्टिकली बताऊंगा। मतलब पूरा जैसे प्रैक्टिकली यूज होता है साइट पे, वैसे हम इसको अच्छे से एग्जीक्यूट करेंगे इसमें। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, थोड़ी लंबी हो जाएगी वीडियो, तो ये पार्ट्स में थोड़ा इसको पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा, देखते हैं क्या बनता है। बाकी आज ये मैं टॉपिक आपको कवर करने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट वीडियो है, कंप्लीट वीडियो देखना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर वीडियो पसंद आएगी ना तो जरूर लाइक करना। चलो आज हम भी टारगेट रख लेते हैं, बाकियों को कॉपी करते हैं, टारगेट रखने का ट्रेंड चल रहा है तो टारगेट रखते हैं कम से कम दस के लाइक तो चाहिए यार इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। तो Lapping length क्या है, उसमें क्या क्या चीजें आपको देखनी है, प्रैक्टिकली क्या है और कोड हमें क्या चीज कहता है कि लैप कैसे करना है, सब मैं बताऊंगा आपको, एग्जाम्पल के साथ बताता हूं। तो स्टार्ट करते हैं। पहले Lapping length है क्या चीज। देखो जो साइड पे बार आते हैं टॉर, वो बारह मीटर के आते हैं, और जब हम कॉलम का सरिया खड़ा करते हैं, ये कॉलम रहा हमारा, ये हमारा कॉलम बनने वाला है, इसमें हमने सरिया खड़ा किया, स्टील बार आ गए हमारे। तो ये तो है नहीं कि बारह मीटर का लंबा सरिया एकदम खड़ा कर दें, पॉसिबल भी नहीं है और काफी टफ भी होता है इस चीज को एग्जीक्यूट करने में साइड में। इसलिए हम क्या करते हैं, इसको पार्ट्स में कन्वर्ट काट देते हैं। मेनली क्या किया जाता है, सात मीटर पांच मीटर, छोटा बड़ा। और एक चीज रखना होता है कि हमेशा जो सरिया कॉलम का देना होता है साइड पे, उसको टुकड़ों में करते हैं, मतलब अल्टरनेट होना चाहिए। ये नहीं बोलता कि सात मीटर पांच मीटर में ही करो, जो भी आपको सही लगता है ऐसे करते हैं, तीन मीटर चार मीटर में भी, जैसे जैसे पॉसिबल हो। हमने कर दिया सात मीटर पांच मीटर में, ये आ गया हमारा सात मीटर का सरिया, दूसरा आ गया हमारा पांच मीटर का सरिया, फिर तीसरा हमारा सात मीटर का। इसमें क्या होता है, ये अल्टरनेट भी हो जाते हैं, एक बड़ा एक छोटा ऐसे भी हो जाता है। और फिर हम बात करते हैं अभी लैप लेंथ की, जो मैं बात आपको करने वाला हूं। देखो लैप लेंथ अगर हमने छोटा बड़ा कर दिया, अभी हमने और ऊपर जाना है, तो इसको सरिये को हमें करना पड़ता है लैप, लैप करना पड़ता है। तो एक चीज ये ध्यान देने, आगे मैं क्लियर भी करूंगा, ये ऐसे आपको हमेशा प्रोवाइड करना है, इसे बोलते हैं हम जॉगल। ये चीजें जो मैं बता रहा हूं नोट करके रखो, साइड पे सब होने वाली हैं। और ऐसा नहीं है कि आपको एकदम से आना ही चाहिए सब, लेकिन बेसिक पता होगा तो आप देख पाओगे कि ये चीज वो हो रही है जो हमने वहां पढ़ी थी। तो ये लेक्चर याद रखना और मतलब बेइज्जती नहीं करवाना भाई की। तो ये हो गया जॉगल, ठीक है। अभी लैप लेंथ क्या होती है, कोई भी सरियों को जैसे मैंने कहा जोड़ने के लिए हम यूज करते हैं, तो ये आ गई हमारी लैप।
लैप किस हिसाब से कितना, मतलब अभी कहो सर कि यहाँ से यहाँ ही क्यों नहीं, मतलब इतना सा क्यों नहीं, इतना ही क्यों या इतना क्यों नहीं, तो ये डिपेंड करता है हमें आईएस कोड क्या कहता है। वो तो उसने आईएस कोड ने तो काफी चीजें दी हैं कि कंप्रेशन में आपको अलग करना है, टेंशन में आपको अलग करना है। वो बोलता है कि कंप्रेशन में आपको क्या करना है, 24D से कम नहीं करना है, और जो डेवलपमेंट लेंथ होती है वो आगे मैं बताऊंगा, उससे इक्वल रखने कंप्रेशन जोन में, और टेंशन जोन में क्या करना है, 30D के हिसाब से देना है। तो इतने झंझट में आपको नहीं पड़ना है। ये जो आईएस कोड है ये भी एक फॉलो अप करने के लिए चीज ये बनाई गई है गवर्नमेंट की तरफ से। लेकिन जो साइट पे हम प्रैक्टिकली यूज करते हैं वो हमें तो देखो एग्जीक्यूट करना है। अगर साइट इंजीनियर हो आप तो आपको जो आर्किटेक्ट होगा उसने पहले ही मेंशन किया होगा ड्राइंग को कि आपको कितना, तो बेसिकली कितना आता है आजकल 50D चल रहा है, बिल्डिंग पे डिपेंड है, लेकिन मैं चल रहा है क्यों बोल रहा हूँ कि मोस्टली ये देखा जाता है 50D ही दिया जाता है आर्किटेक्ट के द्वारा। तो 50D के हिसाब से हम लैप लेंथ करेंगे साइड पे और आपको वही वहां पे दिखेगी। ये मैंने आपको बता दिया वैसे कि आईएस कोड क्या कहते हैं, कंप्रेशन में कितना, टेंशन में कितना, इसको छोड़ो इसको पकड़ो, 50D के हिसाब से करेंगे तो आते हैं हम, ये सरिया हम दो यूज कर रहे हैं, ए बीस का सरिया हमारा एक कॉलम में यूज हो रहा है, उसमें हमें लैप करना है। तो क्या करना है, 50D के हिसाब से हम उसको लैप करेंगे, 50D के हिसाब से। तो कैसे करते हैं, 50 इंटू बीस का सरिया है इंटू 20, ये डाया है, 50D क्या हो गया, 50 इंटू डायमीटर, तो हो गया 1000 mm। तो आपका जो ये होना चाहिए यहां से लेके जैगल के नीचे से यहां तक कितना होना चाहिए, 1000 mm। और यही जो क्लाइंट आता है सबसे पहले क्या चेक किया जाता है, कोई भी कॉलम होगा तो उसका वो लैप लेंथ चेक करते हैं। अगर 50 mm छोटी हुई ना तो वो कॉलम खुलवा के दोबारा आपसे वो चीज करवाएंगे। तो ये हमेशा आपको ध्यान रखना होता है। और लैप लेंथ का आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा कि लैप लेंथ कैसे होगी हमारी, 50D के हिसाब से हमें मोस्टली साइड पे प्रोवाइड करते हैं। और क्यों करते हैं, क्योंकि सरिया छोटा होने का कारण या एग्जीक्यूशन को पूरा करने के लिए हम ये करते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन और इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, साइड पे दिक्कत आएगी आपको करने में। क्या होता है, कॉलम जो होता है तो कभी कभी उसका क्या है, सरिया नीचे से हमारा 20 mm का आ रहा है, ऊपर जाते जाते स्टील का डाया कम होता है, मोस्टली बिल्डिंग्स में देखा जाता है। तो उस दौरान आपको लैप लेंथ कैसे देनी होती है, उस दौरान आपको हमेशा याद रखनी है जो लैप लेंथ आप दोगे वो किसका है, जो ऊपर छोटा सरिया आएगा उसके हिसाब से देनी है। अगर नीचे हम 20 mm का यूज कर रहे हैं, ऊपर 16 mm का, तो हमें 16 mm की देनी है। नीचे हम 25 mm का यूज कर रहे हैं, ऊपर हम 20 का कर रहे हैं, तो हमें 20 के हिसाब से करनी है। अगर हम ट्वेल्व का नीचे कर रहे हैं, ऊपर 10 का कर रहे हैं, तो हमें 10 के हिसाब से देनी है। क्लियर, ये हो गया। अगर हम बात करें यहाँ पे इसकी एग्जांपल अगर एग्जीक्यूट करें, 50 इंटू सिक्सटीन हमारा हो गया 800 mm, तो आपकी ये लेंथ कितनी होनी चाहिए, 800 mm होनी होनी चाहिए। और हमेशा ध्यान देना जब भी आप उसमें ये बाइंडिंग वायर हमने दिखाई हुई है, बाइंडिंग वायर, बाइंडिंग वाइंड करोगे तो आपको हर चार इंच या सौ एम एम पे बाइंड करवाना है अच्छे से, और इस हिसाब से करवाना है कि बीच में गैप नहीं दिखे। ये एक टिप है आपके लिए, टिप्स है आपके लिए कि आप साइट इंजीनियर हो, आपका सुपरविजन रहेगा, तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान देना है कि चार इंच या सौ एम एम पे प्रोवाइड करना है बाइंडिंग वायर अच्छे से, डबल बाइंडिंग वायर, और उसमें गैप दिखना नहीं चाहिए। क्लियर, ये हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं, अगर नॉमिनल मिक्स के हिसाब से देखें हमें कि हमें लैप लेंथ कितनी देनी होती है, तो एम फिफ्टीन यहाँ भी आप कंक्रीट यूज करवाओगे वहां आपको हमेशा फोर्टी डी के हिसाब से प्रोवाइड करनी है। और अगर एम ट्वेंटी की बात करें, अगर एम ट्वेंटी करते हैं तो कॉलम के लिए फिफ्टी डी और बीम और स्लैब के लिए सिक्सटी डी। ये मत, मतलब इतना नहीं है, बाकी ड्राइंग पे आपको जो मेंशन की होगी उसको फॉलोअप करना है। बाकी फिफ्टी डी तो हमारा है ही है, फिफ्टी डी के हिसाब से हम लैप लेंथ हमेशा देते हैं साइड पे। ये हो गया लैप लेंथ का। ने-, नेक्स्ट जो टॉपिक था हमारा क्या था, डेवलपमेंट लेंथ। चलो डेवलपमेंट लेंथ कर देते हैं अभी। देखो डेवलपमेंट लेंथ क्या है, एक एंकरेज लेंथ है। किसी चीज को भी पकड़ के रखने के लिए हम क्या करते हैं, डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड करते हैं। अगर हम बीम इधर, ये आ गया हमारा बीम, मैं क्लियर करता हूँ, ये हो गया बीम, ये हो गया कॉलम। और डेवलपमेंट लेंथ क्या होती है, ये हमारा स्टील बार जा रहा है और जहां उसका जंक्शन बनेगा, जहां उसका जॉइंट बनेगा, वहां हम डेवलपमेंट लेंथ हमारी आती है। अगर ये सरिया हम देखें, एल मारा हुआ है, एल किया हुआ है, एल ये यहां से लेके यहां तक, यहां से स्टार्ट हुआ, ये ये हो गया हमारा डेवलपमेंट लेंथ। मतलब एक एंकरेज दी हुई है। अगर बीम पे यहाँ पे लोड पड़ेगा तो क्या होगा, ये नीचे जाएगी जगह और ये उठेगी और खींचे खींचेगी। तो उसी लिए, लिए क्या किया जाता है, एक एंकरेज प्रोवाइड की जाती है, उसे हम बोलते हैं डेवलपमेंट लेंथ। और वो हम कितनी प्रोवाइड करते हैं, किस हिसाब से प्रोवाइड करते हैं, वो करते हैं हम फोर्टी से फिफ्टी डी हमारी मोस्टली होती है। अगर इसको लेके चलूं, ये बीस एम एम का डाया है हमारा। देखो इसमें क्या करूंगा मैं, एक बार बेंडिंग शेड्यूल का वीडियो मैंने बनाया है, काफी पच्चीस मिनट का वो वीडियो है, वो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। उसमें इतना मैं बोलूंगा, उसमें एक मैथमेटिकली थोड़ी कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हुई है, लेकिन बाकी जो वीडियो कंप्लीट है वो फुल पैकेज वीडियो है, उसमें मैंने सब बताया है और एक अच्छा वीडियो बोल सकते हो मेरे दौरान वो वीडियो वो है, वहां आप देखो काफी चीजें आपको क्लियर भी होंगी। तो ये हो गया, हम forty to fifty D provide करते हैं। फिफ्टी डी हो गया, फिफ्टी इंटू बीस एम एम का कर रहे हैं तो हजार एम एम। तो ये यहां से लेके यहां तक हमारा कितना होना चाहिए, यहां से लेके ये और ये कितना होना चाहिए, थाउजेंड एम एम। अगर हमारा कॉलम है कितने का, तीन सौ एम एम का, यहां से हम कवर निकाल देंगे, पचास एम एम का मोस्टली कवर रहता है, तो बचा हमारा ढाई सौ एम एम। ये आ गया, इधर से लेके इधर हो गया हमारा ढाई सौ एम एम, बाकी पीछे कितना बचा सात सौ पचास। तो ये यहां से लेके यहां होना चाहिए सात सौ पचास। ये होती है हमारी डेवलपमेंट लेंथ, इस हिसाब से हम इसको लेते हैं। मतलब मोस्टली साइड पे देखा जाता है लैप लेंथ और डेवलपमेंट लेंथ सेम ही दी होती है आर्किटेक्ट ने, तो ये सेम हमारी रहती है। ये हो गया, ठीक है। यहां से लेके यहां कितना हो गया, थाउजेंड एम एम। अगर हमारा इधर होता सिक्सटीन डाया का बार यूज होता तो हम कितना करते, फिफ्टी इंटू सिक्सटीन करते तो हमारा आठ सौ एम एम आता, तो ढाई सौ यहाँ आ जाता, बाकी जो बचता ऊपर चला जाता। तो ऐसे ही होता है। ये मोस्टली किसके लिए दी जाती है, एंकरेज को, और जो बीम का स्ट्रेसेस होते हैं वो कॉलम में इजिली ट्रांसफर हो जाते हैं। ये हो गया हमारा किसका, डेवलपमेंट लेंथ का टॉपिक। हमारा हमारा था क्रैंक बार का टॉपिक था। अभी हम क्रैंक बार पे बात करते हैं। क्रैंक बार क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस पे वीडियोस डाल चुका हूं मैं। लेकिन देखो क्रैंक बार क्या है, अगर ये मैं इसको पकड़ लूं, ये हमारी सपोर्ट है, कोई भी कॉलम ले लो, कोई भी सपोर्ट है, ये बीच में आ गई हमारी स्लैब। और आपने साइड पे देखा होगा कि ऐसे क्रैंक बार प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। और जो जहां इधर से लेके, मतलब जिस एरिया से क्रैंक स्टार्ट नहीं हुआ होता है, वहां होता है हमारा पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट। और जहां देखो सपोर्ट रहती है, जहां सपोर्ट आएगी वहां होता है हमारा नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट, ये आ गया। और बीच में हमारा यहीं हम, मेरे को पूछा जाता है सर यहीं से हमें क्यों क्रैंक बार प्रोवाइड किया जाता है, एल बाई थ्री के हिसाब से क्यों क्रैंक बार प्रोवाइड किया जाता है, क्योंकि हमारा यहाँ क्या होता है, जीरो बेंडिंग मोमेंट होता है हमेशा। जहां से हम प्रोवाइड करते हैं, जहां क्रैंक बार आएगा वहां जीरो बेंडिंग मोमेंट होता है, जहां उसको बोल सकते हैं पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्शन। तो ये पॉइंट होता है जहां से हमारा क्रैंक बार उठता है। अगर मैं किसी चीज की एग्जाम्पल लूं, अगर यहाँ अभी पॉसिबल नहीं होगा, ये अगर हमारा एक पेज है, ठीक है, कि कोई भी चीज है, हम इसको यहाँ लोड डालेंगे यहाँ पे, तो ये चीज वहां से उठती है। हमेशा ध्यान रखना, कोई भी चीज होगी अगर उसको हम यहाँ पे लोड डालेंगे, अगर इसको मैं देखूं तो ये दूसरी तरफ जो सपोर्ट होगी वहां से उठेगी, तो हमारी वहां नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट क्रिएट होगी। और जहां लोड आ रहा लोड आ रहा है हमारा, अगर यहाँ मैं लोड करूं, अगर मैं एक डायग्राम बना के दिखाता हूं आपको, ठीक है, ये कॉलम आ गया हमारे, ये हमारी एक स्लैब, ये लोड डाला मेरा, ये यहाँ ऐसे ऐसे बिहेव करेगी, ऐसे, तो यहाँ हमारा पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट आता है, यहाँ नेगेटिव। तो इसको काउंटर करने के लिए हम क्या करते हैं, क्रैंक बार प्रोवाइड करते हैं। और इसके लिए हमारी जो, अगर एक क्वेश्चन जो आपको प्रैक्टिकली काम आएगा साइड पे, इसकी लेंथ निकालने के लिए उसका फार्मूला आता है फोर पॉइंट जीरो इंटू हाइट, और स्लैब जितनी हाइट होगी दोनों तरफ से कवर माइनस कर लेना, जो हाइट आएगी वो हम उसमें मल्टीप्लाई करेंगे, उतनी हमारी इसकी लेंथ रहती है। बाकी ये लेंथ निकालना तो ईजी है। वैसे हमारी बार बेंडिंग शेड्यूल पे जो प्रैक्टिकली हम यूज करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, उस पर भी वीडियो आने वाली है। वीडियो अभी काफी लंबी हो गई है, दस पंद्रह दस ग्यारह मिनट की हो गई है। बाकी जो टॉपिक बचे हमारे, ये तीन कवर हो गए। बाकी कवर मैं अगली वीडियो में करता हूँ, ये साथ में ही कर दूंगा सब कवर। और भी जो एड्स होंगे हमारे, मैंने जैसे कहा है हमारी सीरीज के कितनी वीडियोस आएंगे, तीस चालीस वीडियो। और ये जो भी तीस चालीस वीडियो देख लेगा वो साइट पे फ्रेशर नहीं रहेगा, क्योंकि उसको काफी नॉलेज हो गया होगा इस टॉपिक्स का, क्योंकि ये बेसिक टॉपिक है और ये काफी आपके काम आने वाले हैं। थैंक यू गाइस, ऐसे ही वीडियो को देखो क्योंकि ये काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। Thank you guys.